Welcome guys, कैसे हैं? आशा है अच्छे होंगे। साथियों, जब भी कोई पीडीएफ फाइल डाउनलोड करते हैं, कोई ऐसी पीडीएफ फाइल जिसके अंदर डिजिटल सिग्नेचर होते हैं और उनको हमने वैलिडेट करना होता है, लेकिन वो वैलिडेट नहीं होते, सर्टिफिकेट एरर दिखाता है, तो हम उसको जब भी प्रिंट करें या फिर किसी को सेंड करें या अपलोड करें तो उससे पहले हमने उसको वैलिडेट कराना होता है। तो हम एक पीडीएफ फाइल में डिजिटल सिग्नेचर्स को किस प्रकार से वैलिडेट करेंगे, इनवैलिड को वैलिड बनाएंगे, ये सीखेंगे स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में, तो इसमें तक बनी रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है Manoj kumar और आप देख रहे हैं अपना technical channel computer Guruji.
Subscribe कीजिए Computer Guruji चैनल को और टेक्निकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाइए।
तो देखिए, सिग्नेचर का जो Validation का है वो पीडीएफ फाइल के अंदर होता है। उस सिग्नेचर को हमने वैलिडेट कराना होता है। यदि आपकी पीडीएफ फाइल के अंदर वो वैलिडेट नहीं है तो किस प्रकार कराएंगे? सबसे पहले तो मैं एक पीडीएफ फाइल ओपन कर लेता हूँ यहाँ से। तो यहाँ पे देखो, इस पीडीएफ फाइल के अंदर एक सिग्नेचर लगा हुआ है जो कि है Validation अननोन। ये क्वेश्चन मार्क का निशान आता है। इसको हम किस प्रकार से वैलिडेट करेंगे? और आप ऊपर देखोगे तो यहाँ भी आपको ये इनवैलिड सिग्नेचर का ही दिखाएगा। उसके लिए आप सिंपली ज़्यादा कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जाते हैं, आप क्लिक करते हैं या डबल क्लिक करते हैं Validation के लिए, तब आपके पास यहाँ पे signature validation स्टेटस ओपन होता है, जो कि डिजिटल सिग्नेचर अभी इनवैलिड है, इसको हमने वैलिड कराना है। उसके लिए हम सिग्नेचर प्रॉपर्टीज़ पे जाएंगे, ठीक है, सीधा आपने यहीं पे क्लिक कर देना। अभी यहाँ पे आपको कुछ भी नज़र नहीं आएगा। Signature validation के लिए साइन बाय किसके द्वारा साइन किया गया है, उसकी मेल आईडी वगैरह कब मिलेगा आपको। अभी हम यहाँ पे नीचे चले जाएंगे और करेंगे शो सिग्नेचर सर्टिफिकेट पे। यहाँ पे आपको मिल रहा है देखो समरी, डिटेल, रिवोकेशंस और ट्रस्ट। आप यहाँ से ट्रस्ट पे क्लिक कर लें। अब यहाँ पे ये चीज़ देखें, जितने भी क्रॉस लगे हुए हैं, अभी देखो हमने इनको सभी को ट्रस्टेड बनाना है, यानी कि साइन डॉक्यूमेंट्स और डेटा को, सर्टिफाइड डॉक्यूमेंट्स को, ये जितने भी क्रॉस हैं सभी को हमने सर्टिफाई कराना है, सभी को ट्रस्टेड बनाना है। तब नीचे हम ऐड टू ट्रस्ट सर्टिफिकेट पे चले जाएंगे और यहाँ पे सिर्फ इसको हमने ओके करा देना है, ठीक है। तो यहाँ से जैसे ही आप ओके कराएंगे तो यहाँ पे आपके पास ट्रस्ट के अंदर देखो एक दिख रहा है use this certificate as a trusted root, ये चेक है। इसके बाद नीचे आप देखोगे तो आपको मिलेगा सर्टिफाइड डॉक्यूमेंट, यहाँ से इसको चेक कर दें। तो इसको जैसे ही चेक करेंगे नीचे आपके पास तीन ऑप्शन और चल जाएंगे। डायनेमिक कंटेंट, इसको भी चेक कर देना है, दूसरे को भी चेक कर देना है और तीसरे को भी, तीनों को आपने यहाँ पे चेक करा देना है और उसके बाद कर देंगे ओके। तो अभी देखो ये सारे क्रॉस हैं, इसके ऊपर ना जाएं कि आपके ये चेक नहीं हुए, कोई दिक्कत नहीं है, आप सीधा इसको ओके करा दें। ओके कराने के बाद यहाँ से कर देंगे हम इसको वैलिडेट सिग्नेचर्स, और जैसे ही वैलिडेट सिग्नेचर पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप देखोगे नीचे आपके सिग्नेचर वैलिडेट हो चुके हैं। यहाँ भी दिखा रहा है सिग्नेचर is validate, आप ऊपर कॉर्नर में देख सकते हैं।
और इसको क्लोज करा देंगे। एक बार साइड करके दिखाता हूँ, देखो यहाँ से वैलिडेट हो चुका है ना, हमने कोई यहाँ पे चेंज अभी नहीं किया है, इसको क्लोज करा देते हैं। तो अब यहाँ पे आपके सिग्नेचर वैलिडेट हो चुके हैं, जो भी डिजिटल सिग्नेचर है। इसके बाद आप जब भी कोई भी पीडीएफ फाइल इस प्रकार की ओपन करते हैं तो आपको ये प्रोसेस बार-बार रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। जब भी नई आप पीडीएफ फाइल ओपन करेंगे जिसके अंदर आपके पास डिजिटल सिग्नेचर होंगे वो वैलिडेट मिलेंगे। आप यहाँ पे क्लिक करके देखोगे तो यहाँ पे दिखा रहा है signature validate. वापस से हम एक बार आपको ट्रस्टेड के अंदर लेके जाते हैं जहाँ पे क्रॉस सिग्नेचर थे, तो उसके लिए शो सिग्नेचर सर्टिफिकेट करेंगे और हम चले जाएंगे वापस से सीधा ट्रस्ट पे। और यहाँ देखोगे आप वो जो क्रॉस थे वो सारे हमारे सही के निशान में चेक हो चुके हैं, राइट। तो इस प्रकार से आप अपने पीडीएफ डॉक्यूमेंट्स के अंदर डिजिटल सिग्नेचर को वैलिडेट करा सकते हैं। तो आशा है वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहे। हमारे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।